कि बीजेपी कह रही है कि ममता बनर्ची को साफ कर देंगे ममता बनर्ची इस बार नहीं रहेगी चुना में तुम जैसे कि आपकी बड़ा ट्रम्प सरकार यह भी कहा था उन्हों नहीं लेकिन वो सरकार चली गई तो उनका कहने नहीं कहने से तो कुछ फरक ने पड़ता बीजेपी को कोई नहीं लाना चाहता है कि बीजेपी आने के बाद यहाँ पे सामाजिक स्वास्त भी आ लेगा इसमें कोई दो डाउट है लेकिन दीदी हैंगे जो बंगाल में आज जो शांती बरकरार है इस शांती को अगर रखना चाहते है तो दीदी से बढ़ियाँ विकल कोई है नहीं हाँ जमीनी जो लाड़ाई है उसमें बीजेपी नहीं सक पाएगा दीदी ओन टॉप रहेगी बाजार में खड़ा हूँ और बाजार के साथ साथ जो है पश्री मंगाल में चुनाओ का बाजार भी बहुत गरम है आम जंता से जानते हैं कि क्या मूड है इस बार बंगाल का और कोशिश करते हैं कि आम नागरिक से और आम लोगों से पूछेंगे कि क्या चल रहा है कि बश्षी मंगाल में क्या चीज़े हैं ये बताइए कि बश्षी मंगाल में क्या चलना इस बार क्या चला है एलेक्शन में मम्ताव एनल जी और कुछ नहीं दूसरा ओप्शन ही नहीं है बीजेपी को कोई नहीं लाना चाहता है कि बीजेपी आने के बाद यहां पर सामाजिक स्वास्त बिगा लेगा क्या लग रहा है कि बीजेपी की बड़ेगी लेकिन दीदी आएंगे नो डाउट घ्राइबaaa Mills दिदी ने इस दस वर्षों में जनता के हित के मताबिक काम किया चाहँ अब आपका लेटेस довольно में वहो हैलट कर आया उन्होंने फाइव लाग का यह जो सब्सक्राइब करते हैं तो उनका जो सब्सक्राइब कर देंगे इस बार नहीं रहेगी चुना में तो क्या लग देखिए जैसा कि आपकी बड़ ट्रम्प सरकार यह भी कहा था उनों लेकिन वह सरकार चली गई तो उनका कहने नहीं कहने सब यह तो उनका कुछ फरग नहीं पड़ता वह बहुत कुछ बोल है कि इसे दिली में उन्हों है जिस तरह कि हुआ पर केमपेजन हुआ है मतलब बिल्कुल वाहियात गंदा तरीका से उन्होंने एलेक्शन का हो महौल बनाया था लेकिन जो वहाँ पर रिजल्ट आया है वह वाकई में काबिले तारीफ थी और वही चीज जहां पर भी होने वाला है अच्छा क्या लगता है कि बीजेपी यहां चुना में कैसा परफॉर्मेंस कर पाए बहुत देखे जतना बीजेपी अपना डोल पीट रहा है उतना तो नहीं कर पाएगा हाँ थोड़ा इंप्रूब्मेंट पिछले बार से इस वाल थोड़ा इंप्रूब्मेंट होगा कि बहुत सारे गद्दाल चोर जितने ते सब बीजेपी जोइन कर लिए जैसे के शुविंदू अधिकाली तो इन लोगों के जाने के वएसे हो सकता है बीजेपी को थोड़ा सर्प्लस मिले लेकिन सरकार ममतब एनलजी का ही बने लेकिन सरकार में जो हंगामा करते हैं कि यह यहां पर बहुत रक्त शरीत है हर जगा यहां पर खुन की नदिया बहर रही है ऐसा कुछ दिखाई नहीं देता है यहां सबसे ज्यादा सुरच्छित और सबसे ज्यादा सांती है पूरे हिंदूस्तान में अगर देखा जाए और इनके जहां जहां राज में जो सरकार हैं जैसे कि आप अभी देख लिए यूपी में अभी बिहार में हैं आए दिन वहां गुंडा राज है किसी को बोलने की आदादी नहीं है अगर कोई कुछ बोलते हैं आजाए हद्रस कान में जो पत्रकारित्या करने के लिए एक वीडिया रिपोर्टर गय थे उनको पकड़के अंदर कर दिया गया तो इस तरह का मामला है लेकिन हमारे बंगाल हैसरा कोई मामला नहीं है और यहां पर जो लोग हैं जो बंगाल की धरती यह बहुत आधा यहां से बहुत आधा उठी से अधि sweeping नित्रित में ही एक आवाज उठेगी और एक लड़ाई लड़ी जाएगी जो पूरी दिली तक जाएगी अच्छा है कि ये शोबिंदो अधिकारी और और सारे जो दीदी के बहुत करीबी थे वो बीजेपी में शलेगा तो उससे दीदी को फरक नहीं है किसी जमाने में मुकल रहे गए थे वही बीजेपी है जिसने कहा था भाग मुकल भाग आज वही है जो बीजेपी जॉइन की है तो यही सब सारदा इसकायन का नो डाउट है इसमें एक्सेप्शन नहीं है लेकिन क्या है ना वक्त एक तरह का नीरा है न रहेगा तो इंसान बदलाओ लाएगा यही बात है क्या लग रहा है कि ममताव इनर्जी इस पर कमजोर पड़ गई अकेले के दम पर टी एमसी पार्टी खड़ आज भी अकेले है कल भी आकेले रहेंगी और वो जब तक टी इमसी में है ममताव इनर्जी को जानता है कोई शिविंदो अधिकारी या मुकुल रहा को नहीं जानता है काम हुआ है जैसे कि आप यह रास्ता ही देख रहे हैं आज से 15-20 साल पहले की बात बता देते हैं वाम फ्रंट के टाइम पे इस रास्ते से लोग अंधेले होने के बाद गुजरते नहीं थे लेकिन आज की डेट में ये एक मार्किट बन गिया है ये मम्ताव एनल जी के दिन है और साफ सफाई सड़क का काम बिजली का काम हर जगह आप देख सकते हैं बात बताईए क्या लगता है कि इस बार जो है बीजेपी के जो प्रिसिडेंट यहां की अधियक्ष पश्री मंगाल के दिलिव गोश्व अब लगातार इलजाम लगा रहें कि टीमसी लगातार जो है मम्ताव एनल जी के लोग जो है उनके कारेकरताओं को मार रहे हैं हमला कर देखे उनके पास तो अचारा है निए सोवाय इलजाम लगाने के कारेकरता तो भिंठे जड़ापे होती रहती है जो है आप जहां भी देखें यह एलेक्षन गा वक्त होता है तो कुछ घड़ापे होती रहती है तो इसको इस तरह से नहीं देखा जाना चाहें प्याज़ को भी देख सकते हैं आप जो है कि राजपाल जिस तरह के से लगता है कि वह ब्यूपी के प्रवक्ते ही है तो आज देखें ब्यूपी कहीं नहीं है अगर जमीनी लेवल में देखेगा बीज़ेपी सिर्फ मीडिया में है क्योंकि मीडिया चैनल को उन लोगों ने पूरा खरी लोग है वह वहां जाकर के साफ हो जाते हैं अनिया श्री जो बच्चों के लड़कियों की शादी के लिए पटीस जारुपे का पैसा दिया जा रहा है गवर्मेंट के तरफ से इन्होंने जो आईश्वान भारत बनाया था उससे बहतर जो हैसा हमारी दिदी यहां पे स्वा बसंद करते हैं ऐसा कोई खास बात नहीं है और असाद दिनों ऐसी कोई क्रेज नहीं आप यावे सिर्फ एक ही आदमी क्रेज है वह ममता पैलाजी जी पी कह रहे है कि इस बार तो ममता को साफ कर ने कहने से क्या होता है वो तो कहते हैं बहुत कुछ जो बोले तो पंदा ला और उस पैसे को ये लगा करके हर के इंपी और एमिले को खरीदने का काम करते हैं जो और ममता बनर जी ने जिस तरह से यहां पर अमन वसांती का पैगाम दिया या जिस तरह का यहां काम किया तो उनका रहना और नहीं रहना या आना उनका नहीं आना ऐसा कुछ उनको फरक न लगता है कि इस बार पश्री मंगाल के चुनाव में मतलब हिंदू मुसल्मान का फैक्टर के तना बड़ा ही मतलब के इशू बनने वाल यह देखिए यह जहां भी जाते हैं हिंदू मुसल्मान के दंपे जाते हैं यह लोग इशू ढूंड रहे हैं इशू मिल नहीं क्योंकि का पुब्लिक बहुत समझदाल है यह लड़ना नहीं चाहता है जैसे के और बाकी प्रदेश में हुआ असाम में हुआ उत्तर प्रदेश में अब आसाम में भी राइट के बाद बीजेबी का सरकाल है बिहाल में भी वही आलत है हल जगा यह लोग हिंदू मुसल्मान और आप यह चाहते हैं कि आज जो बंगाल में आज जो शांती बरकरार है यह शांती को अगर रखना चाहते हैं तो दीजी से बढ़ियां विकल कोई ही नहीं है